हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया माडल पेपर का आज हम सामाजिक विज्ञान के केवल प्रश्न पत्र देखेंगे, ठीक है। फ्रेंड्स, ये ऐसा माडल पेपर है जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंटेज मैक्सिमम सवाल पूछा जाता है। आपके 2023 में माडल पेपर से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछा गया था। ये 2024 के लिए एक प्रकार का माडल पेपर है, इसको आप ज़रूर पढ़िए और इसको अच्छे प्रकार से तैयारी कर लीजिएगा यदि बोर्ड का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो, ठीक है। देखिए, आपको माडल पेपर में संपूर्ण जैसा पेपर आएगा बोर्ड के एग्ज़ाम में सेम टू सेम वही पेपर यहाँ पे समझ लीजिए आप, ठीक है। देखिए, आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में जो आएगा टोटल सत्तर नंबर का पूर्णांक रहेगा, आप सभी को पता है। इसके अलावा बोर्ड के एग्जाम में जो समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का आप सभी को समय मिलता है, आप सभी को पता है। इसके सामान्य कुछ निर्देश दिए जाते हैं, इसको आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको यहाँ पे जितने भी निर्देश हैं आपको एक बार पढ़ के बता देते हैं, फिर इसके बाद प्रश्नों को हल करेंगे। देखिए, पहला निर्देश क्या है कि सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य रहेगा। यहाँ पे दूसरा निर्देश है कि प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट मिलेगा आपको ये प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाता है। और इसमें दो खंड होते हैं, खंड अ होता है और खंड ब होता है, ठीक है। जिसमें से खंड अ जो होता है बीस अंक का बहुविकल्पी प्रश्न रहता है, जिसे आपको कहाँ पे करना रहेगा, ओ एम आर सीट पर करना रहेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ध्यान देना, अगला पॉइंट, इसे बहुत ज़्यादा ध्यान से देखिए क्या करना है कि ओ एम आर जो सीट होता है उस पर आपको किसी प्रकार का काट पीट, इरेजर, वाइटनर का प्रयोग नहीं करना रहता है, ठीक है। फिर इसके बाद जो खंड ब होता है, खंड अ में तो हो गया आपका बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा। खंड ब जो होता है पचास अंक का वर्णात्मक वन, वर्णात्मक टू और मानचित्र से संबंधित सवाल रहते हैं, ठीक है। आपको आगे सभी बताएंगे कैसा प्रश्न रहेगा। इसके बाद क्या है कि प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उसके सम्मुख अंकित किए गए हैं। इससे ज़्यादा आपको खास कोई जरूरी जरूरी नहीं है पढ़ना। दिए गए मानचित्र को उत्तर पुस्तिका में मजबूती के साथ संलग्न करना है। दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र कार्य के स्थान पर अलग से प्रश्न लिखने दिए गए हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से मानचित्र मतलब ये था आपका सामान्य निर्देश। एकदम यही सब निर्देश आपके बोर्ड के एग्जाम में दिया जाता है। आप पहले से जानते रहेंगे तो बोर्ड के एग्जाम में आपको इसके समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है आपका प्रश्न खंड अ। फ्रेंड्स एक बार और बता देते हैं, जितने भी प्रश्न दिए हैं इसको आप कम से कम तीन चार बार पढ़ लीजिए, इसको एकदम तैयार कर लीजिए। इन्हीं प्रश्नों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुत मैक्सिमम क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो बहुविकल्पी प्रश्न है आपका बीस अंक का रहेगा। अब यहाँ पे देखिए प्रश्न क्या, प्रत्येक एक एक नंबर का इसके सामने अंक निर्धारित किया गया है, ठीक है। अब देखिए पहला नंबर का जो सवाल है कि निम्न में से कौन 1815 की वियना संधि से संबंधित है? ऑप्शन है बिस्मार्क है, ड्यूक मैटरनिख है, नेपोलियन है या जूसेफी मेत्सिनी है। ठीक है, देखिए जब भी आप बहुविकल्पी प्रश्न कीजिएगा तो इसके ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के आप कीजिएगा। ठीक है, इसलिए कि जब एक बार गोला बना देंगे तो दोबारा उस पर आप किसी प्रकार का संशोधन नहीं कर सकते हैं। तो 1815 की वियना संधि जो संबंधित था नेपोलियन से संबंधित था। किससे संबंधित था? नेपोलियन से। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए आपका क्या है कि सत्ता की साझेदारी के जो बेल्जियम मॉडल का मुख्य महत्व क्या था। जो यहाँ पे ध्यान दीजिए बेल्जियम मॉडल ना, इसका मुख्य महत्व क्या था? ऑप्शन है सभी जातीय समूहों से उनकी आबादी के अनुसार शक्ति साझा की गई। फिर अगला ऑप्शन है सभी जातीय समूहों से उनकी आबादी के अनुसार शक्ति साझा नहीं की गई। अगला ऑप्शन आपका है कि संप्रदायों को समान प्रतिनिधित्व दिया गया, उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए बेल्जियम मॉडल का सबसे महत्वपूर्ण जो तथ्य था वो था संप्रदायों को समान प्रतिनिधित्व दिया गया। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? स वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बेल्जियम मॉडल का मुख्य महत्व क्या था? तो संप्रदायों को समान प्रतिनिधित्व दिया गया। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने तीसरा नंबर का सवाल है कि 1928 से 1934 के बीच भारत में गेहूं की कीमत 50% तक क्यों गिर गई? मतलब आपको बताना है कि भारत में जो 50% गेहूं की कीमत किसके कारण घटा था? ऑप्शन है बाढ़ के कारण घटा था, सूखे के कारण घटा था, या महामंदी के कारण, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स आप सभी याद रखिएगा कि 1928 से लेकर 1934 के बीच में भारत में गेहूं की कीमत 50% घटने का मुख्य कारण था कि उस समय आपकी महामंदी बहुत ज़्यादा थी। इसके कारण क्या था? महामंदी के कारण जो था 50% गेहूं की कीमत गिर गई थी। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला, मतलब स वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए चौथा नंबर का, ब्रेटन वुड्स नामक संस्थान निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? ठीक है, यहाँ ब्रेटन वुड्स नामक जो स्थान है ये बताना है आपको कहाँ पे स्थित है ना, यहाँ ध्यान दीजिएगा। अमेरिका में है, यूरोप में है, अफ्रीका में है, या इनमें से कोई नहीं। तो ब्रेटन वुड्स नामक जो संस्थान है वो आपका अमेरिका में है। तो इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए पांचवा नंबर का सवाल ध्यान दीजिएगा आप। पांचवा नंबर का देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण संघीय सरकार से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है कठोर संविधान, शक्तियों का केंद्रीकरण, संघ एवं राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन, सर्वोच्च न्यायालय। यहाँ संघीय सरकार से संबंधित नहीं है तो आपको होता है कि जो संघीय सरकार होता है उसमें कभी भी कठोर संविधान का नहीं कहा गया है। तो इसका सही जवाब अ वाला होगा, कठोर संविधान उसमें नहीं होता है। ठीक, इसके अलावा संघीय सरकार में शक्तियों का केंद्रीकरण भी है, संघ एवं राज्यों का मध्य शक्तियों का विभाजन भी है, सर्वोच्च न्यायालय, ये सभी है, लेकिन कठोर संविधान नहीं है।
अगला देखिए आपका छठवां नंबर का सवाल क्या है, ध्यान दीजिए कि निम्नलिखित में से सामाजिक विभाजन का कारण क्या है ना, धर्म है, भाषा है और वह दोनों है या उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए सामाजिक विभाजन का कारण क्या था, तो सामाजिक विभाजन आप सभी को पता है कि धर्म के आधार पर, भाषा के आधार पर समाज समाज क्या है विभाजित किया गया है ना। इसका सही जो अ वाला क्या, अरे स वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही है, अ और ब दोनों हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर सातवां नंबर का सवाल देखिए, यदि हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो उसका अर्थ होता है समाज में स्त्री और पुरुषों की असमान भूमिका है, स्त्री और पुरुषों के मध्य जैविक विभिन्नता है, फिर इसके बाद क्या है कि बालक और बालिकाओं की संख्या में असमानता या उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो उसका अर्थ क्या होता है, तो लैंगिक विभाजन किसके आधार पर किया गया है, तो समाज में जो स्त्री है और पुरुष में असमानता पाई जाती है वही क्या है, लैंगिक विभाजन के अर्थ होता है। यहाँ पे इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही होगा। अगला आठवां नंबर का देखिए, राष्ट्रवाद का उदय सर्वप्रथम किस देश से हुआ है ना, ऑप्शन है जर्मनी से, फ्रांस से, इटली से, ब्रिटेन से। तो राष्ट्रवाद का जो उदय हुआ है आपका सर्वप्रथम जो हुआ है फ्रांस देश से हुआ, तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए नौवां नंबर का सवाल क्या है आपका, ड्यूक मैटरनिख ने हमारी सामाजिक व्यवस्था को सबसे खतरनाक दुश्मन किसको माना है, ठीक है। देखिए ऑप्शन है रूसो को माना था, विक्टर इमैनुअल को माना था, कैल्विन काल्विन को माना था, ये जूसेपी मेत्सिनी को। तो ड्यूक जो मैटरनिख ने हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक जो दुश्मन माना था वो जूसेपी मेत्सिनी को माना था। तो इसका सही जवाब द वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही होगा, ठीक है। अगला नंबर दसवां नंबर का देखिए सवाल क्या है, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य व्यवस्थाओं से अच्छी है क्योंकि यह है, ऑप्शन है नागरिकों में समानता को बढ़ावा देता देती है, व्यक्ति की गरिमा को बढ़ावा देती है और वह दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो लोकतांत्रिक जो होता है शासन व्यवस्था अन्य व्यवस्थाओं से अच्छी मानी जाती है कि यहाँ नागरिकों में समानता का बढ़ावा मिलता है, व्यक्तियों की गरिमा को भी बढ़ावा मिलता है, यानी कि आप सभी स्वतंत्र होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, और वह दोनों होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, स वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, और वह दोनों। अगला नंबर देखिए ग्यारहवां नंबर का कि मृदा किस प्रकार का प्राकृतिक संसाधन है। ऑप्शन है नवीकरण योग्य संसाधन, अनवीकरण योग्य संसाधन, जैव संसाधन या संभावी संसाधन है। तो मृदा जो है एक प्रकार का जैव संसाधन है, तो इसका सही जवाब स वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए बारहवां नंबर का सवाल क्या है आपका कि निम्नलिखित में से पंजाब में भूमि संकुचन का मुख्य कारण क्या था। भूमि का संकुचन होना किसके कारण हुआ। ऑप्शन है गहन खेती से देखा गया, अधिक सिंचाई से, वनोन्मूलन से, अति पशुचारण से। तो भूमि का संकुचन का जो मुख्य कारण था वो अधिक सिंचाई था, ठीक है। अधिक सिंचाई के कारण क्या हुआ था, भूमि का संकुचन हुआ था। तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, अधिक सिंचाई।
अगला नंबर तेरह नंबर का देखिए कि भारत की किस राज्य की शिशु मृत्यु दर निम्नतम होती है, ठीक है। तो ऑप्शन है केरल की, बिहार की, पंजाब की या हरियाणा की। तो भारत के किस राज्य में शिशु मृत्यु दर निम्नतम मान देखा गया है? तो शिशु मृत्यु दर जो निम्नतम देखा गया है वह केरल राज्य में देखा गया है। तो इसका सही जवाब वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। इसके बाद आपका चौदह नंबर का सवाल देखिए, सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र को किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। तो सार्वजनिक निजी क्षेत्र को किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है? तो ऑप्शन है रोजगार की स्थितियां, आर्थिक आर्थिक क्रिया की प्रकृति, उद्यम की स्वामित्व, किसी उद्यम में काम कर रहे श्रमिकों की संख्या। देखिए सार्वजनिक और निजी क्षेत्र में जो किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है, तो उद्यम की स्वामित्व के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। तो इसका सही जवाब सवाल ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। पंद्रह नंबर का सवाल देखिए कि भूक्षरण से क्या तात्पर्य है, यानी भूमि का क्षरण किसके का, का कैसे होता है वही बताना है ना, भूमि का क्षरण कैसे होता है। ऑप्शन है भूमि का अनुपजाऊ होना, भूमि का दलदली होना, भूमि का उपजाऊ होना, भूमि का योजनाबद्ध उपयोग, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए भूक्षरण से तात्पर्य है भूमि का अनुपजाऊ होना, तो इसका सही जवाब क्या होगा? अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है गोंडवाना कोयला का जमाव किस क्षेत्र में नहीं पाया जाता है? ऑप्शन देखिए दामोदर घाटी, सोन घाटी, महानदी घाटी या चंबल घाटी। तो गोंडवाला गोंडवाना कोयला का जमाव किस क्षेत्र में नहीं पाया जाता है, यहाँ पे ये बताना किस क्षेत्र में, तो आपका जो चंबल घाटी है यहाँ पे नहीं पाया जाता है। इसका सही जवाब द वाला आप याद रखिए। अगला सवाल देखिए सत्रह नंबर का, भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त विकास का लक्ष्य कौन सा है? ऑप्शन है उपज का ज़्यादा समर्थन मूल्य, वह अपने बच्चों को विदेश में बसा सकें, अधिक मजदूरी या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त विकास का लक्ष्य कौन सा है? अधिक मजदूरी था, अधिक से अधिक मजदूरी मिलता है तो वह अधिक विकास कर सकते थे। तो इसका सही जवाब सवाल ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का आपके सामने सवाल क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार अवरोधकों का लक्षण नहीं है, ठीक है, यहाँ पे नहीं बताना है ना। ऑप्शन सरकार विदेश व्यापार को नियमित करने के लिए व्यापार अवरोधकों का प्रयोग कर सकती है। सरकार यह निर्णय ले सकती है कि देश में किस प्रकार की वस्तुएं कितनी मात्रा में आयातित होना चाहिए। इसके अलावा विश्व व्यापार संगठन व्यापार अवरोधकों को बढ़ावा देता है। इसके अलावा है कि अधिकतर देश व्यापार अवरोधकों का प्रयोग अपने घरेलू उद्योगों की सुरक्षा के लिए करते हैं। यहाँ पे व्यापार अवरोधकों का लक्षण किसे नहीं माना गया है, तो वो माना गया है विश्व व्यापार संगठन व्यापार अवरोधकों को बढ़ावा देता है, इसको नहीं माना गया है, ठीक है। ये खुद और जो विश्व व्यापार संगठन जो है अवरोधकों को क्या कर रहा है, बढ़ावा दे रहा है ना, इसलिए इसके लक्षण को नहीं माना जाता है। अब देखिए अगला सवाल उन्नीस नंबर का सवाल क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है? ऑप्शन है कोयला, भूतापीय ऊर्जा और वह दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। यहाँ पे भी आपको नहीं बताना है कि परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है, ये ब वाला जो ऑप्शन है करेक्ट हो जाएगा। भूतापीय ऊर्जा जो होता है परंपरागत नहीं है। परंपरागत का मतलब होता है जो परंपरा से चली आ रही है, जैसे कोयला हुआ, पेट्रोल हुआ, डीजल हुआ, परंपरागत है ना, परंपरागत ऊर्जा के स्रोत में आते हैं। और भूतापीय हुआ, सौर ऊर्जा हुआ, पवन ऊर्जा हुआ, ये परंपरागत ऊर्जा के स्रोत के अंतर्गत नहीं आते हैं। तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए बीसवां नंबर का क्या है कि वैश्वीकरण का बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश पर क्या प्रभाव पड़ता है, पड़ा है, ठीक है। ऑप्शन है बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश में वृद्धि हुई है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा भारत के विदेशी व्यापार के अधिकांश भाग पर नियंत्रण है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आगमन से लोगों की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हुई है, या उपयुक्त सभी। देखिए वैश्वीकरण का बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश पर क्या प्रभाव पड़ा है, तो ये तीनों प्रभाव पड़ा है ना, ये और ये, ये तीनों प्रभाव पड़ा है। तो इसका सही जवाब द वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, ठीक है। चलिए अब अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए आपके 20 बहुविकल्पी प्रश्न समाप्त हो गए। अब यहाँ से आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होते हैं, जो आपके टोटल कितने नंबर के पूछे जाएंगे, 50 नंबर का। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि उत्तर लिखते समय आपको क्या करना है, 80 शब्द से कम नहीं, 80 शब्द से अधिक लिख सकते हैं, लेकिन 80 शब्द से कम मत लिखिएगा, आप आसानी से लिख सकते हैं। देखिए ये प्रत्येक 4 नंबर का रहेगा, कितने नंबर का, 4 नंबर का। यहाँ पे जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इसका आप आंसर लिख के इसको जरूर याद कर लीजिएगा ना, इसमें से मैक्सिमम सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने को मिलता है। देखिए पहला सवाल क्या है कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद होने वाली महामंदी के कारणों का समीक्षा कीजिए, यानी कि आपको महामंदी वाला जो चैप्टर है इसको अच्छे से पढ़ के जाइए ना, महामंदी आप जरूर तैयार कर लीजिए। अथवा में दिया है 1928 1934 के मध्य होने वाले महामंदी का भारतीय अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले प्रभावों को समीक्षा कीजिए, इसके बारे में आप जरूर पढ़ लीजिए। तो देखिए अथवा में दिया है तो दोनों में से किसी एक प्रश्न को ही आपको बोर्ड के एग्जाम में करना रहेगा। जितने प्रश्न बता रहे हैं इसको एक जगह लिख लीजिए और इसे जरूर आप तैयार कर लीजिए प्रश्नों को, ठीक है। अगला क्या है, सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र की आत्मा, इस कथन को विवेचना कीजिए। या जाति में राजनीतिक एवं राजनीति में जाति की भूमिका की विवेचना कीजिए। इन दोनों प्रश्नों का आप जरूर याद कर लीजिए जो 4 नंबर का रहेगा। अगला प्रश्न आप ध्यान से देखिए, जितने भी प्रश्न बता रहे हैं ध्यान से देखिए, और मानचित्र में कैसे सवाल आने वाले हैं वो भी आपको बताने वाले हैं, ठीक है। देखिए आर्थिक विकास के लिए ऊर्जा का ऊर्जा एक आधारभूत आवश्यकता है, इस कथन के लिए परिप्रेक्ष्य में ऊर्जा संरक्षण हेतु अपनाए जाने वाले उपायों पर अपना मत स्पष्ट कीजिए। अथवा में दिया है, इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिए। इसके बाद देखिए परिवहन तथा संचार के साधन किसी भी देश की जीवन रेखा तथा अर्थव्यवस्था क्यों कहे जाते हैं, तर्क सहित उत्तर देना है। 4 नंबर के इन प्रश्नों को लिखिए, इसका उत्तर जरूर एक दो बार लिख लीजिए, याद हो जाएगा। लिखते लिखते प्रश्न का आंसर याद हो जाता है, ठीक है।
अगला चौथा नंबर का देखिए, बहुराष्ट्रीय कंपनियां अपने उत्पाद की कीमत लागत कम बनाए रखने के लिए किस प्रकार का प्रबंध करती है, विवेचना कीजिए। अथवा में दिया है अच्छे बाजार के प्रमुख लक्षणों की संक्षेप में विवेचना कीजिए, चार नंबर का। तो जितने भी प्रश्न आपको चार बताएं, इन प्रश्नों को एक जगह लिख लीजिए और इसका आंसर आप जरूर लिख के याद कर लीजिए ना। इन्हीं में से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। फ्रेंड्स आपको बार बार बता रहे हैं, आपके माडल पेपर जो था 2023 में जो माडल पेपर था, इस जो 2023 में पेपर हो चुका उसमें मैक्सिमम क्वेश्चन आप इसी माडल पेपर में से ही आया था, इसलिए बार बार बोल रहे हैं कि इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिए। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए आपका डेढ़ सौ, अब क्या करना है कि लगभग जो उत्तर आपको देना है डेढ़ सौ शब्दों में देना है ना। अब यहाँ से स्टार्ट हो छः छः नंबर का प्रश्न जो छः नंबर का रहेगा और डेढ़ सौ शब्दों में आपको लिखना रहेगा। देखिए पाँचवा नंबर का क्या है, इसे जरूर आप पढ़ लीजिएगा। महात्मा गांधी द्वारा चलाए जाने वाले असहयोग आंदोलन के क्या कारण थे, इसे उन्होंने क्यों स्थगित कर दिया था। टोटल चार और दो छः, मतलब चार और प्लस दो छः नंबर, ये छः नंबर का प्रश्न है। असहयोग आंदोलन का, असहयोग आंदोलन हुआ, सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ, इसको जरूर आप पढ़ लीजिए। बार बार आप सभी को ये बात बताते हैं कि जरूर पढ़ा कीजिए इन सभी टॉपिकों को। देखिए अगला है सत्याग्रह का क्या अर्थ है, सत्याग्रह का महात्मा गांधी के क्या विचार थे, छः नंबर का, इस प्रश्न को जरूर याद कर लीजिए। अगला है छठवां नंबर का, लोकतांत्रिक सुधार का क्या अर्थ है, इसके लिए उठाए जाने वाले किन्हीं चार कदमों का उल्लेख कीजिए। टोटल छः नंबर का ये है। लोकतांत्रिक सुधार का क्या अर्थ है, इसे आप जरूर लोकतांत्रिक के बारे में जरूर पढ़ लीजिए, ठीक है। अब देखिए अगला क्या है कि वैध शासन का क्या अर्थ है, लोकतंत्र किस प्रकार का उत्तरदायी, जिम्मेदार एवं वैध सरकार का गठन करती है। टोटल छः नंबर का, इन प्रश्नों को भी तैयार कर लीजिए आप। अगला देखिए सातवां नंबर का क्या है कि आप वैश्वीकरण के बारे में जरूर पढ़ लीजिए कि वैश्वीकरण का क्या अर्थ है, वैश्वीकरण का कृषि पर पड़ने वाले प्रभावों का वर्णन कीजिए। टोटल छः नंबर, इधर जितने भी प्रश्न है छः छः नंबर का है फ्रेंड्स, और जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों को एक जगह लिखिए और इसका आंसर आप जरूर लिख लीजिए। भारत में पाए जाने वाले मोटे अनाजों का उल्लेख करते हुए इन अनाजों की पैदावार के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए। टोटल छः नंबर का रहेगा। अगला देखिए आपको क्या है प्रश्न, असंगठित क्षेत्र के श्रमिक सामाजिक भेदभाव के भी शिकार हैं, क्या आप इस कथन से सहमत हैं, कारण सहित उत्तर दीजिए। टोटल छः नंबर का। आप असंगठित क्षेत्र जो हुआ श्रमिकों की सामाजिक भेदभाव क्यों किए जाते हैं, ठीक है, उसके बारे में आप पढ़ लीजिए। इसके अलावा देखिए आप मानव विकास सूचकांक क्या है, मानव विकास नापने वाले मूलभूत अवयवों का वर्णन कीजिए। टोटल छः नंबर का। तो देखिए जितने भी प्रश्न आपको बताए हैं उन प्रश्नों को आप एक जगह लिखिए और उसका कॉपी पे आंसर जरूर लिख लीजिए। आपको बार बार ये बात बोल रहे हैं कि आप इन्हीं प्रश्नों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
देखिए आपके मानचित्र से जो संबंधित प्रश्न है बोर्ड के एग्जाम में टोटल दस नंबर का आएगा, ठीक है, जिसकी तैयारी आप सभी को बार बार करा रहे हैं, उस मानचित्र को जाके पढ़िए, आप देखिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है कि जब भी मानचित्र वाला सवाल भरिएगा बोर्ड के एग्जाम में तो इसके निर्देश जो दिए रहेंगे उसको जरूर पढ़िएगा। देखिए क्या है, निम्नलिखित स्थानों को भारत के रेखा मानचित्र में डॉट चिन्ह द्वारा नाम सही दर्शाना है, सही नाम और सही अंकन हेतु एक बटा के दो और एक बटा के दो अंक निर्धारित किया गया है। यानी सही से आप उसका नाम लिखते हैं तो एक आधा नंबर मिलेगा और सही से मानचित्र पर दिखाते हैं तो उसका आधा नंबर आपको मिलने वाला है। अब देखिए जब क वाला सवाल है क्या करना है कि जैसे वह स्थान जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ है, ठीक है। अब देखिए जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ है इस पर यदि लिखते हैं तो आपको क्या मिलेगा, आधा नंबर, और मानचित्र सही से भरते हैं तो उस पर आधा नंबर मिलेगा। आप सभी को मानचित्र वाले जितने भी प्रश्न हैं करा रहे हैं उन सभी मानचित्रों को जाके आप देखिए। यदि आपको नहीं मिलता है तो प्लेलिस्ट से जाकर उस वीडियो का आप जरूर देख लीजिएगा। आप टॉपिक वाइज मानचित्र वो करा रहे हैं, ठीक है। देखिए अब जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पे हुआ था, तो यहाँ पे यदि आप इस तरह लिखते हैं अमृतसर, अमृतसर कापी उत्तर कापी जो है उस पर लिखेंगे अमृतसर, इस पर आपको एक बटा के दो नंबर मिलेगा और मानचित्र यदि सही से भर देंगे तो एक बटा के दो, ठीक है, इस प्रकार से मिलने वाला है। देखिए वह स्थान जहाँ गांधी जी ने नमक बनाना प्रारंभ किया था, तो कहाँ से प्रारंभ किया था, डांडी से। यदि आप इस तरह लिखेंगे डांडी तो क्या हो जाएगा, आपको पूरा नंबर मिलने वाला है। इसके अलावा वह स्थान जहाँ नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन किया गया था, तो कहाँ से किया गया था, तो आप सभी को पता है कि यहाँ से चौरी चौ सॉरी दोस्तों चंपारण से। कहाँ से, चंपारण से। तो नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ से हुआ था, चंपारण से हुआ था, ठीक है। अगला है कि वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह सत्याग्रह किया था, तो सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह जो किया था कहाँ पे किया था, तो आपका गुजरात से किया था, गुजरात, ठीक है। जहाँ पे अहमदाबाद मिल, आप सुने होंगे ना ये प्रश्न, अहमदाबाद, अहमदाबाद कहाँ पे है, तो गुजरात में है, ठीक है। तो इस प्रकार से यदि आप जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इसको आप ध्यान से देख के बार बार बता रहे हैं, मानचित्र भरना सीख लीजिए। और हम आप सभी को सिखा भी रहे हैं कि मानचित्र कैसे भरा जाता है। वह स्थान जहाँ दिसंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, कहाँ से हुआ था, कलकत्ता से हुआ था, ठीक है, कलकत्ता। जहाँ का कलकत्ता कहाँ पे है, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता है, ठीक है। तो ये मानचित्र वाले सभी सवाल आपको पांच करने थे। अब देखिए नीचे जो प्रश्न है ये जो है आपको प्रश्न जो करना रहेगा, जो दृष्टिबाधित होंगे, जिसको स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता है तो मानचित्र नहीं भरेंगे, उनको सिर्फ आप सही सही लिख देते हैं। जैसे जालियांवाला बाग हत्याकांड है तो इसका आंसर अमृतसर लिख लिख देंगे छात्र, तो इसका पूरा नंबर एक नंबर मिलेगा, इसमें मानचित्र नहीं भरना रहेगा। मतलब वही प्रश्न ऊपर वाला है, बस ये क्या है कि जो दृष्टिबाधित है उनको ये प्रश्न करना रहेगा ना, दृष्टिबाधित जो छात्र होंगे उनको ये प्रश्न करना है। देखिए गांधी जी ने नमक का नमक बनाना कहाँ से प्रारंभ किया, इसके बाद ये सभी जो ऊपर प्रश्न थे ना वही प्रश्न है, ठीक है। ये दृष्टिबाधित छात्र जो उनको करना है, बस इसमें क्या करना है कि मानचित्र नहीं भरना है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
देखिए मानचित्र का अगला नौ का ख है, ठीक है, ये भी आपका वही प्रश्न है, एक बटा के दो, एक सही लिखते हैं तो एक बटा दो, मानचित्र भरेंगे तो एक बटा के दो नंबर मिलेगा। पश्चिम बंगाल के एक उद्यान चिन्ह द्वारा आपको लिखना है पश्चिम बंगाल के एक उद्यान का नाम, ठीक है, इस प्रश्न को तैयार कर लीजिए। नर्मदा नदी पर बने बांध का नाम याद कर लीजिए, जैसे सरदार सरोवर बांध है, ठीक है, इस प्रकार से आप याद कर लीजिए। महानदी पर महानदी को मानचित्र में क्या करना है, महानदी पर आपको इस मानचित्र द्वारा दिखाना है कि महानदी है कहाँ पे। झारखंड का एक कोयला क्षेत्र आपको चिन्ह द्वारा दिखाना है, तो झारखंड का कोयला क्षेत्र क्या है, झरिया है ना, आप सभी को पता है, तो झरिया लिख सकते हैं और चिन्ह बना दीजिएगा त्रिभुज जैसा। भारत के पूर्वी तट पर स्थित एक पत्तन का नाम बताना है कि भारत के पूर्वी तट पर कौन सा पत्तन है। इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिए। आपको एक बार और बता देते हैं कि जो मानचित्र वाला जो सवाल है आपको बोर्ड के एग्जाम पूछता है, मानचित्र से संबंधित आपको मानचित्र भरना बहुत आसान तरीका से सिखा रहे हैं, ठीक है। आप जाके प्लेलिस्ट से आप उन वीडियो को भी देख सकते हैं। अब देखिए जो दृष्टिबाधित जो छात्र होंगे यह प्रश्न करेंगे, ठीक है, इसमें मानचित्र नहीं भरना है, दृष्टिबाधित जो छात्र होंगे सिर्फ यहाँ पर उनका बस नाम लिखना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे सामाजिक विज्ञान का जो यूपी बोर्ड के द्वारा पेपर वायरल किया गया है, ये पेपर का पूरा जितने भी प्रश्न थे और बहुविकल्पी प्रश्न और मानचित्र के कैसे सवाल आने वाले हैं सभी आपको बता चुके हैं। इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।